नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि कच्चाथीवू जो एक आइलैंड है उसकी क्या कहानी है, उसके पीछे जो एक जुड़ा विवाद है वो क्या है, इसको हम डिस्कस करेंगे। नाइनटीन सेवेंटी फोर की बात है कि तब जब इंदिरा गांधी जी जब वहाँ पर शासन किया करती थी, उस वक्त ये जो आइलैंड है कच्चाथीवू जो आइलैंड है वो श्रीलंका को दे दिया गया था। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में ऐसा क्या हुआ था कि ये आइलैंड जो है वो कच्चाथीवू जो आइलैंड जो है वो श्रीलंका को दिया गया, और श्रीलंका और भारत के बीच में जो ये कच्चाथीवू आइलैंड है इसको लेकर क्या विवाद था उस वक्त, क्या इसकी कहानी थी, ये सब चीज़ें जो है हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, तमिलनाडु में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, मतलब कि भारत के अंदर ही लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। साथ ही साथ तमिलनाडु के अंदर कुछ टाइम बाद क्या होंगे, वहाँ पर वहाँ की जो सरकार यानी कि असेंबली के लिए भी यानी विधानसभा के लिए भी चुनाव होने वाले हैं। तो इसको लेकर भी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ये मामला गरमाया हुआ है। जो आइलैंड है कच्चाथीवू जो आइलैंड है उसको जो है किसको दे दिया गया, श्रीलंका को दे दिया गया था, और इसको लेकर जो ये मुद्दा है फिर से काफ़ी ज़्यादा हवा पकड़ चुका है। अब यहाँ पर जो प्राइम मिनिस्टर यानी कि मोदी जी हैं, उन्होंने ये अपने एक्स यानी कि ट्विटर ट्विटर हैंडल जो अब एक्स हो गया, वहाँ पर ये बात बोली भी गई है कि जो आइलैंड है वो बेवकूफ़ी से यानी कि इंदिरा सरकार इंदिरा गांधी सरकार पर बेवकूफ़ी से द्वीप देने का आरोप लगाया है, ऐसा यहाँ पर प्रधानमंत्री के सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के द्वारा कहा भी गया है। क्या वास्तव में उन्नीस सौ चौहत्तर में जो कच्चाथीवू आइलैंड है वो श्रीलंका को सौंप दिया गया था? दो साल बाद यानी उन्नीस सौ छिहत्तर में जब भारत ने श्रीलंका के साथ एक दूसरा समझौता किया था तब क्या हुआ था? तो यहाँ पर ये काफ़ी सारी चीज़ें जो हमें डिस्कस करनी है। एक उन्नीस सौ चौहत्तर और एक उन्नीस सौ छिहत्तर की बात है, जहाँ पर उन्नीस सौ चौहत्तर में श्रीलंका को एक कच्चाथीवू आइलैंड सौंप दिया जाना और उन्नीस सौ छिहत्तर में एक दूसरा एग्रीमेंट होना, इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपके सामने दो मुद्दे निकल कर आएंगे, एक कच्चाथीवू आइलैंड निकल कर आता है, एक वाडगे बैंक, वाडगे बैंक कर लो या वागे बैंक कर लो, जो भी इसको आप समझ लो, स्पेलिंग आपके सामने है। तो इन दोनों की स्टोरी हम समझने वाले हैं। फिलहाल ये मैं आप लोगों को पोस्ट दिखा देता हूँ। यहाँ पर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये पोस्ट किया गया है, जहाँ पर ये बोला गया है कि इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के द्वारा जो है ये जो आइलैंड है बड़ी बेवकूफ़ी से श्रीलंका को दे दिया गया। अमित शाह जी के द्वारा ये बात बोली गई। साथ ही साथ जो external minister external affair minister जो है जयशंकर जी के द्वारा भी काफ़ी सारी बातें बोली गई हैं यहाँ पर। क्लियर। और ये मुद्दा अभी हाल ही में चर्चा में क्यों आया? क्योंकि देखिए यहाँ पर जो बीजेपी के जो एक तरीके से समझे जो अध्यक्ष हैं तमिलनाडु में, ये हैं के अन्नामलाई। इनके द्वारा जो है ये मुद्दा आरटीआई के द्वारा पूछा गया, आरटीआई लगा लगाई गई और वहां पर पूछा गया कि ये कच्चाथीवू कब किसको कहाँ दिया गया था। तो ये सब चीजें पूछी गई। तो यहाँ पर निकल कर आई इन्फॉर्मेशन जहाँ पर ये बताया गया कच्चाथीवू जो आइलैंड है वो श्रीलंका को दिया गया।
देखिए, कोई भी एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, कई अगर हम हमारे देश की कोई ज़मीन जो है, कोई कुछ भी एक टुकड़ा जो है हम किसी भी दूसरे देश को देना चाहते हैं तो उसके लिए ऐसा ही नहीं है कि बोल दिया कि हाँ भी प्रधानमंत्री ने बोला कि हाँ भी दे दो, हमें कोई एतराज़ नहीं है, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो उसके लिए बाकायदा संवैधानिक संशोधन करना पड़ता है, तब संविधान में संशोधन किया जाता है, हम किसी को ज़मीन सौंपते हैं। तो उस वक्त जो है वो संवैधानिक संशोधन तो हुआ ही नहीं था, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं हुआ। बिना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के ये जो आइलैंड है श्रीलंका को दे देना, ये भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है। तो के अन्नामलाई जो है यहाँ पर एक तरीके से जो I P S अधिकारी थे, मतलब अभी नहीं है, इन्होंने अपनी पोस्ट से इस्तीफा दे दिया। तो अब ये एक तरीके से इस चीज़ को बाहर लेकर आए, आर टी आई लगाए, आर टी आई के माध्यम से ये चीज़ें बाहर निकल कर आई। यहाँ पर जब ये मामला बाहर आया तो जो साथ ही साथ अपने आड़े हाथों ले लिया प्रधानमंत्री मोदी जी ने। जैसे ये चीज़ें बाहर निकल गई, मोदी जी ने यहाँ पर क्या किया, अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन सबको दे दी। तब जाके ये विषय जो है वो काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ है। फिलहाल सबसे पहले हम समझ लेते हैं कच्चातीवू द्वीप क्या है। देखिए, कच्चा द्वीप जो है एक श्रीलंका की समुद्री सीमा रेखा के भीतर, अब यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है। अब यहाँ पर क्या लिखा गया है, कच्चातीवू श्रीलंका की समुद्री सीमा रेखा के भीतर, यानी कि जो श्रीलंका की जो बाउंड्री है, मतलब कि ये जो आइलैंड हो गया, ये मतलब ये श्रीलंका हो गया, इसकी जो बाउंड्री मान लीजिए यहाँ तक बाउंड्री आती है, इस बाउंड्री के अंदर आता है कच्चातीवू, ये लिख रहे हैं। अब क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि अब वो श्रीलंका के पास है, तो श्रीलंका उसे अपना मानता है। और हमने भी एक तरीके से भारत ने भी उन्नीस सौ चौहत्तर में ये ये जो आइलैंड है वो श्रीलंका को दे दिया, तो अब उसकी बाउंड्री में लिखा गया है। तो ऐसा मत समझना ये श्रीलंका की बाउंड्री में क्यों लिखा, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है कि जो कच्चातीवू जो है वो श्रीलंका की श्रीलंका की समुद्री सीमा रेखा के भीतर समुद्र में एक दो सौ पिचासी एकड़ का एक टुकड़ा है, जो भारतीय तट से कितनी दूर है, तैंतीस किलोमीटर दूर है, तमिलनाडु के रामेश्वरम में। ये उत्तर पूर्व में स्थित है, रामेश्वरम के उत्तर पूर्व में, और श्रीलंका के एक डेल्फ्ट द्वीप भी है उसके दक्षिण पश्चिम में स्थित है। कुछ आधिकारिक रिपोर्टों के माने तो ये जो बंजर जो द्वीप है चौदहवीं शताब्दी के अंदर, चौदहवीं सदी के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के कारण बना था। इसकी लंबाई जो वो एक पॉइंट छह किलोमीटर और इसकी चौड़ाई जो वो तीन सौ मीटर के आसपास है। अब देखिए ये एक बंजर द्वीप है, ऐसा नहीं है यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ हो रहा है, यहाँ पर कोई मिनरल रिसोर्सेज ऐसे मिल रहे हैं, ऐसा नहीं है। एक्चुअल में ये एक काफ़ी ज़्यादा एक, एक लोकेशन बढ़िया मानी जाती है। लोकेशन किसके लिए बढ़िया मानी जाती है? यहाँ पर मछुआरों के लिए बढ़िया मानी जाती है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। <coughs> सॉरी, ये जो द्वीप है ब्रिटिश शासन के दौरान जो है मद्रास प्रेसिडेंसी रामानाथपुरम में उन्नीस सत्रह सौ पिचानवे से अठारह सौ तीन तक जमींदार रामानंद राजा के राज्य के नियंत्रण में था। अब ये एक काफी एक इंपॉर्टेंट आपके सामने जानकारी है कि ये जो ब्रिटिश शासन के दौरान था किसके पास? भाई ब्रिटिश भारत के पास ही था। उस वक्त राजा थे रामानंद राजा, उनके राज्य के नियंत्रण के अंदर आता था। द्वीप पर एक सौ बीस साल पुराना एक सेंट एंथोनी चर्च, काफी ज्यादा एक समझे कि ये जो चर्च है काफी ज्यादा फेमस है।
जो हमारे जो दक्षिण भारत हैं या फिर श्रीलंका में जो है जो लोग हैं जो इस चर्च में आस्था रखते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा एक अट्रैक्शन का फेस्टिवल का एक लोकेशन मानी जाती है इसको। क्लियर हुआ? तो अब यहाँ पर देखिए ये मामला जो है वो एक तरीके से उन्नीस सौ इक्कीस से ही गरमाया हुआ है। उन्नीस सौ इक्कीस में श्रीलंका जो साइलोन के नाम से, शायद मैं शायद गलत नहीं हूँ तो अभी मेरे दिमाग से ये चीज़ निकल रही है कि श्रीलंका को शायद पहले साइलोन या ऐसे सिलोन के नाम से, सिलोन शायद, हाँ सिलोन के नाम से जाना जाता था। उस वक्त जो है ब्रिटिश जो अंग्रेजों का शासन उसके ऊपर हुआ करता था। तो अंग्रेजों का शासन श्रीलंका पे हुआ करता था, भारत पे भी अंग्रेजों का शासन हुआ करता था। लेकिन जो श्रीलंका पे अंग्रेजों का शासन हुआ करता था उन्होंने सर्वेक्षण करवाया, सर्वेक्षण मतलब सर्वे करवाया, सर्वे करवाया जब ये आइलैंड एक तरीके से यहाँ था, ये श्रीलंका हो गया, तो ये जो आइलैंड है एक तरीके से जब इन्होंने सर्वे करवाया तो पाया गया कि भैया ये इनकी बाउंड्री में होता है, मतलब कि श्रीलंका की बाउंड्री में आता है। अब दोनों में यानी कि ये जो भारत हो गया, अब दोनों में ही श्रीलंका और भारत पे दोनों पर अंग्रेजों का कब्जा होता था। तो वहां पर जो अंग्रेजी जो ब्रिटिश इंडिया थी, इन्होंने भैया कहा कि भैया हम इस चीज़ का विरोध करते हैं और ये चीज़ आपको नहीं देने देंगे। क्यों नहीं देने देंगे? क्योंकि ये जो आप आइलैंड बोल रहे हैं इसके ऊपर तो रामानंद राजा का ही का मतलब अधिकार है, उनके नियंत्रण के अंदर आता है। क्लियर हुआ? अब एक बार थोड़ी इसकी लोकेशन देख लीजिए। ये देखिए, ये हो गया डेल्ट आइलैंड। अब ये होता है आपके सामने नॉर्थ, ये हो गया आपके सामने साउथ, ये हो गया आपके सामने वेस्ट, ये हो गया आपके सामने ईस्ट। तो अब अगर आप इसको देखें तो डेल्ट आइलैंड के किस तरह आता है बीच में, यानी कि साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट के। तो ये रहा रामेश्वरम, रामेश्वरम के नॉर्थ ऊपर हो गया, सेम लोकेशन होगी नॉर्थ, और ये इसके ऊपर पड़ता है तो ये आ गया आपके सामने नॉर्थ ईस्ट, ये नॉर्थ ईस्ट में पड़ जाता है, यानी उत्तर पूर्व में पड़ जाता है, ये दक्षिण पश्चिम में पड़ जाता है। क्लियर हुआ? ये रही लोकेशन, यहाँ पर आप देखेंगे ना ये है वो आइलैंड। क्लियर, छोटा सा एक आइलैंड है, तैंतीस किलोमीटर दूर है रामेश्वरम से। अब देखिए ये थोड़ा सा मैंने आप लोगों को अलग करके समझा दिया यहाँ पर। क्लियर हुआ? तो आप लोकेशन अच्छे से समझ गए होंगे कि कहाँ पर क्या विषय की बात हो रही है, कहाँ पर वो आइलैंड है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है। चौदहवीं शताब्दी के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के दौरान इसका उद्गम हुआ था, मतलब ये तब जाके बना था। अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको ब्लेम क्लेम, एक बायलैटरल टाइज, इसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखिए उन्नीस सौ इकसठ की बात है, पंडित नेहरू के द्वारा ये बात बोली गई थी कि, कि हमें कोई आपत्ति नहीं है, मतलब पंडित नेहरू जी के द्वारा ये बात बोली कि हमें कोई आपत्ति नहीं है अगर हम हमारा क्लेम जो है वापस लेते हैं कच्चातीवू के ऊपर, भाई हम नहीं मानते, चलो हमारा है, हम ये श्रीलंका को देना चाहते हैं। बड़े ही दिल वाले थे, मतलब प्रधानमंत्री जो उस वक्त पंडित नेहरू जी थे वो उनका काफ़ी उदार दिल वाले थे। तो उन्होंने कहा देखिए अगर आप इस इस आइलैंड को लेकर कंट्रोवर्सी हो रही है, दो देशों के आपसी रिश्ते खराब हो रहे हैं, तो मैं ये रिश्ते खराब नहीं होने देना चाहता। अगर आप ये आइलैंड हमारे लिए कोई इतना बड़ा विषय नहीं है, अगर आप ये चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, ये बात बोली गई थी। देखिए उसके बावजूद देखिए अटॉर्नी जनरल तब हुआ करते थे एम सी सेटलवर्थ, उन्होंने ये अपना ओपिनियन भी दिया था। देखिए आप जो बोल रहे हैं ना ये क्लेम के ऊपर। तो ये जो क्लेम है इस कच्चातिवू के ऊपर भारत का काफ़ी ज़्यादा स्ट्रोंग है लंका यानी श्रीलंका के, अगर हम उसके क्लेम की बात करें तो, यानी हमारा ज़्यादा हिस्सा मतलब हमारा ज़्यादा क्लेम ज़्यादा प्रभावी है, बावजूद इनके जो श्रीलंका इसके ऊपर अपना अधिकार बनाने की बात बात कर रहा था। अब इसके बाद क्या हुआ, right over island including fishery and other resources. भाई यहाँ पर जो देखिए इस ये आइलैंड काफ़ी ज़्यादा विषय जो है ये जो कहें कि भारत और श्रीलंका के बीच में विवाद का विषय बना रहा। तो विवाद का विषय बना रहा, भाई श्रीलंका कहता हमें दे दो, भारत कहता भैया तो हमारा है हम कैसे दे दें। जब यहाँ पर राजा रामानंद के नियंत्रण में होता था तो यहाँ के जो मछुआरे थे श्रीलंका के वो भी आके यहाँ पर मछली पकड़ा करते थे और भारत के भी जाके मछली पकड़ा करते थे, कोई भी किसी को रोक टोक नहीं थी उस वक्त। क्लियर। अब अपोजिशन प्रेशर डालने लगा उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी एट के अंदर, जब इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने इंडिया का जो क्लेम है भाई यहाँ पर कहा कि हम बायलेटरल मुद्दे से इसको सुलझाना चाहेंगे। उन्नीस सौ चौहत्तर में डिसीजन लिया गया कि हम हमारा क्लेम जो है वापस लेते हैं और ये आइलैंड जो है वो श्रीलंका को दे देते हैं। उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ, अभी हम इसको समझेंगे। लेकिन जब ये उन्नीस सौ चौहत्तर में श्रीलंका को दिया गया था तब ये बात बोली गई थी कि हमारे जो मछुआरे यहाँ पर फ्री रूप से आएंगे, यहाँ पर जाल चुकाएंगे, जो यहाँ पर म, के जो चर्च है वो उसमें आके अपनी पूजा आस्था करेंगे, जो भी करना है। यहाँ पर एक और बात बोली गई मछली पकड़ने को लेकर जो बात थी कि मछली पकड़ेंगे, लेकिन श्रीलंका ने ये बात कहीं नहीं बोली कि भाई यहाँ पर आके मछुआरे जो मछली पकड़ लेंगे। क्लियर। तो यहाँ पर जब इनके पास चला गया था श्रीलंका के पास ये जो आइलैंड है नाइनटीन सेवेंटी फोर में, तो यहाँ के जो फॉरेन सेक्रेटरी है उन्होंने ये बात बोली भी थी कि देखिए हमने हमारे क्लेम के लिए बहुत सारे दस्तावेज पेश किए और जो ये भारत वाले बोल रहे थे कि राजा रामानंद का एक ये जो नियंत्रण में था ये एक्चुअल में इसको साबित करने में फेल हो गए, इसलिए हमारा क्लेम जीत गया, ये बात बोल रहे हैं। बावजूद इसके कि उस वक्त देखिए भंडार नायका जो है वहाँ की प्रधानमंत्री हुआ करती थी श्रीलंका की, उन्नीस सौ चौहत्तर की बात है। उन्नीस सौ चौहत्तर में भंडार नायका जो है वहाँ की प्रधानमंत्री होती थी श्रीलंका की। हमारे यहाँ कौन होती थी नाइनटीन सेवेंटी फोर में? श्रीमती इंदिरा गांधी जी। तो यहाँ पर इन दोनों में काफ़ी ज़्यादा मित्रता थी। हमने एक तरीके से एक कहानी ये भी है कि इंदिरा गांधी जी ने ये जो आइलैंड है एक तरीके से दोस्ती के रूप में श्रीलंका को दे दिया। अब ये बोल रहे हैं कि हमारा क्लेम ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अरे भाई तुम्हारा क्लेम कहाँ था? क्लेम देखा जाए तो काफ़ी सारे हमारे पास ऐसे दस्तावेज थे कि ये सब चीज़ें जो है हमारे ही हिस्से में यानी भारत के हिस्से में आनी थी। खैर उस वक्त दे दिया तो दे दिया, अब क्या कर सकते हैं। इसके पीछे भी एक आंसर दिया गया है कि अब क्या कर सकते हैं, काफ़ी सारे लोगों ने इसका आंसर भी सुझाया है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए उन्नीस सौ चौहत्तर में ये द्वीप का क्या हुआ इसको समझ लेते हैं। देखिए भारत और श्रीलंका कम से कम उन्नीस सौ इक्कीस से ही इस कच्चातिवू पर दावा करते आ रहे हैं। सर्वेक्षण, जैसे मैंने कहा ना, सर्वे करवाया गया। अरे कहाँ गया भाई साहब, हाँ ओके ओके, यहाँ पे देखेंगे ना, ये सर्वेक्षण यानी कि सर्वे करवाया गया। इस सर्वे में पाया गया श्रीलंका की जो सीमाओं के भीतर ये आता है। ब्रिटिश प्रतिनिधिमंडल जो था, भारतीय भारतीय जो मंडल था यानी ब्रिटिश जो भारतीय थे, उन्होंने इसका विरोध किया और कहा कि भाई साहब ये जो द्वीप है ये रामानंद साम्राज्य का स्वामित्व का हवाला दिया कि यहाँ पर रामानंद राज्य, रामानंद जो राजा थे उनके राज्य के अंदर आता है।
विवाद तब भी नहीं सुलझ सका, आज़ादी के बाद भी ये काफ़ी टाइम तक जारी रहा। उन्नीस सौ चौहत्तर में जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी तो दोनों सरकारों ने, यानी कि भारत सरकार और श्रीलंका सरकार ने दो समझौते किए थे। एक तो मतलब बैठकें की थी, समझौते नहीं, एक छब्बीस जून को कोलंबो में, एक अट्ठाईस जून को नई दिल्ली में समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिसमें ये कहा गया श्रीलंका जो है श्रीलंका जो है ये कच्चाथीवू आइलैंड जो है वो ले जा सकते हैं, उनको हम दे देंगे। लेकिन लेकिन एक शर्त यहाँ पर रखी गई कि जो मछुआरे हैं, भारत के जो मछुआरे हैं, ऑब्वियसली विश्राम के लिए यानी रेस्ट करना है तो वो कच्चाथीवू पर आ सकते हैं, उसकी परमिशन दी गई जाल सुखाने के लिए, या फिर जो वहाँ पर जो चर्च है सेंट एंथोनी, वहाँ के फेस्टिवल के लिए वो आ सकते हैं, उसके लिए कोई भी परमिट की जरूरत नहीं होगी। अब यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, इन्होंने बात तो मान ली श्रीलंका ने, एक तो ये कि भाई आप आइए, आपको रेस्ट करना है आप रेस्ट करिए, आपको आपके जाल सुखाने हैं आप जाल सुखाइए, आपको अगर वहाँ पर सेंट एंथनी जो चर्च है वहाँ पे फेस्टिवल के लाना है आप बेशक आइए, आपको कोई परमिट की जरूरत नहीं होगी। लेकिन कहीं पर भी जो श्रीलंका है उसने ये नहीं कहा कि जो भारतीय जो मछुआरे हैं वो मछली पकड़ने के अधिकार उनको दिए जाएंगे, ये कहीं पर भी नहीं बोला। लेकिन भाई उस वक्त इतना मामला इतनी यारी दोस्ती के अंदर दिया गया था तो मछली पकड़ने भी जाते थे, उनको रोका नहीं जाता था। लेकिन धीरे धीरे मामला खराब भी हुआ। अब ये वक्त देखिए उन्नीस सौ चौहत्तर के टाइम में जो श्रीलंका के जो प्रधानमंत्री थी, भारत की जो प्रधानमंत्री थी, उनमें काफ़ी अच्छी दोस्ती थी। लेकिन ये नहीं है कि वो दोस्ती एक जैसी उस वक्त थी वो लाइफ टाइम वैसी ही रहेगी, मतलब लाइफ टाइम क्या उन आज आ गया दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस में वैसी ही दोस्ती चलने वाली, तो ऐसा थोड़ा ना था। भाई सरकारें बदलती हैं, उनका मूड जो है वो चेंज होता है, उनका झुकाव किसी और देश की तरफ होता है, भारत की तरफ इतना झुकाव नहीं होता। तो ये सब चीज़ें उस वक्त नहीं सोची गई होंगी, नहीं सोची गई तो क्या हुआ, आने वाले टाइम में जब सरकारें बदली, चीज़ें थोड़ी सी अलग हुई, तो वहाँ पर काफ़ी बार ऐसा हमें देखने को मिला कि श्रीलंका ने भारतीय मछुआरों को शूट एंड साइट के भी ऑर्डर दे दिए थे कि भाई जैसे भारतीय मछुआरे दिखे इनको गोली मार दो, इनकी नावें पकड़ ली जाती थी, इनको नावों को तोड़ दिया जाता था, साथ ही साथ भारतीय मछुआरों को पकड़ के ले जाया जाता था, फिर भारत सरकार उनके साथ इंटरफेयर करती थी, तब भारतीय मछुआरों को वापस लाया जाता था। ये सब चीज़ें हमें देखने को मिली। आप देखिए उस वक्त उन्नीस सौ चौहत्तर में तो दे दिया गया, एक एक तरीके से दोस्ती के लिए रूप में आप देख लीजिए, बहुत बड़ा दिल करके हम देखेंगे कि बहुत बड़ा दिल करते हुए कहा गया कि भैया आप ले जाइए, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है। लेकिन उस वक्त जो हालात थे और आज के जो हालात हैं बहुत ज़्यादा अलग हो चुके हैं। तो यहाँ पर मछली पकड़ने को लेकर भाई साहब कोई भी अधिकार नहीं दिए गए थे, उन्नीस सौ चौहत्तर की बात है। ये खुद वहाँ की जो श्रीलंका के अंदर श्रीलंका की सरकार ने जो है ये बात बोली भी थी। यहाँ पर ये एक आर्टिकल फाइव है नाइनटीन सेवेंटी फोर का जो एग्रीमेंट हुआ था, वहाँ पर ये बात बोली भी थी कि जो पिलग्रिम्स हैं भाई आप आना चाहते हैं, कच्चाथीवू पर रेस्ट करना चाहते हैं, बेशक आप रेस्ट करिए, अपना जो जाल है वो सुखाइए, लेकिन कहीं पर भी ये बात नहीं बोली कि आप वहाँ पर मछली पकड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको ट्रैवल डॉक्यूमेंट या वीज़ा की कोई ज़रूरत नहीं होगी, ये साफ बोल दिया गया। ये श्रीलंका गवर्नमेंट ने खुद अपने वहाँ की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉन्च किया था। अब आर टी आई अधिनियम दो हज़ार पाँच के तहत तो के अन्नामलाई जो द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार उस समय की जो गवर्नमेंट हुआ करती थी डी एम के हुआ करती थी, और डी एम के के जो चीफ वहाँ पर या फिर कहीं की जो सी एम हुआ करते थे तमिलनाडु के के एम करुणानिधि हुआ करते थे।
उन्होंने कहा कि देखिए एम करुणानिधि ने कभी भी कभी भी आ, इसका विरोध नहीं किया सेंटर का, जब ये इंदिरा गांधी गवर्नमेंट जो है वो देना चाह रही थी, आ, सर ये जो आइलैंड है वो श्रीलंका को देना चाह रही थी, कहीं पर भी उसका विरोध नहीं किया डी एम के ने। आर टी आई के जवाब में द्वीप के हस्तांतरण के एक महीने पहले चेन्नई के फोर्ट सेंट, मतलब ये जो आर टी आई थी उस आर टी आई में एक जवाब ये भी आता है कि भाई ये जो आपने जो आइलैंड है वो ट्रांसफ़र किया है, ट्रांसफ़र करने के एक महीने पहले चेन्नई के फोर्ट सेंट जॉर्ज में जो उस वक्त के विदेश मंत्री हुआ करते थे भारत के केवल सिंह और करुणानिधि के बीच में एक बैठक हुई थी। यहाँ पर बैठक में अन्नामलाई के अनुसार ये बात बोली कि करुणानिधि ने इस निर्णय के पक्षकार थे, मतलब वो चाहते थे कि भी हाँ दे दो, विरोध तो दूर की बात है। उन्होंने तो कहा भी था, मतलब एक तरीके से ये जो बोल रहे हैं के करुणानिधि कि भाई इनको दे दिया जाए, हम इसके पक्षकार में हैं। उन्होंने केवल ये पूछा था क्या ये निर्णय दो साल के लिए स्थगित करना संभव है, भाई आप अभी मत करिए, दो साल बाद कर दीजिए, बस इतना बोला था। ये बात बोली गई है के करुणानिधि के द्वारा, <clears throat> Annamalai के द्वारा, के अन्नामलाई के द्वारा। हालांकि काफी सारी चीजें हमारे सामने फिर निकल कर आई। तमिलनाडु विधानसभा के रिकॉर्ड बताते हैं कि मुख्यमंत्री जो करुणानिधि थे उन्नीस सौ चौहत्तर में कच्चातीवू समझौते के खिलाफ सदन में एक प्रस्ताव लाने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन जो उस वक्त अपोजिशन थी तमिलनाडु में A I D A I A D M K, उन्होंने उनका साथ नहीं दिया, उनके साथ जाने से इनकार कर दिया। यहाँ पर एक ये भी चीज निकल कर आती है। अब उन ये देखिए, ये हो गया उन्नीस सौ चौहत्तर की बात। उन्नीस सौ चौहत्तर में क्या क्या हुआ है, आइलैंड दे दिया गया। अब आइलैंड कैसे दिया गया इसको समझिए। देखिए आइलैंड जो दिया गया था ना उन्नीस सौ चौहत्तर में, कोई संवैधानिक संशोधन तो नहीं हुआ, लेकिन कैसे दे दिया भाई। उन्नीस सौ पचहत्तर में आपको पता है इमरजेंसी लगी थी। यहाँ पर देखिए जून उन्नीस सौ पचहत्तर में इंदिरा गांधी जी ने आपातकाल लगाया। जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर में करुणानिधि की सरकार को बर्खास्त कर दिया वहां पर। इसके बाद भारत और श्रीलंका के विदेश जो विदेशी सचिव हैं, सेक्रेटरी जो हैं, उनके बीच जो है काफी सारे जो पत्रों का आदान प्रदान हुआ और कच्चातीवू समझौते पर कि भाई कार्यकारी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो है उनका एक इशू जो है वो जारी किया गया। बातचीत में और आदेशों के अनिवार्य रूप से भारत और श्रीलंका के बीच समुद्री सीमा भी तय कर दी गई। भाई भारत की सीमा कितनी और इसकी श्रीलंका की सीमा कितनी होगी, ये सारी चीज़ें वहाँ पर एक तरीके से जारी भी कर दी गई। अब एक और चीज़ यहाँ पर निकल कर आता है, बातचीत और आदेशों के अनिवार्य रूप से, अरे चल तो रहा है ना, अनिवार्य रूप से भारत को कन्याकुमारी के पास एक वाडके बैंक नामक भी जगह हुआ करती थी। वाडके बैंक, देखिए वाडके बैंक एक जगह हुआ करती थी, एक हिस्सा हुआ करता था, उस पर कहा गया कि भारत का अधिकार है। श्रीलंका के बीच समुद्री सीमा तय की गई। वाडके बैंक कन्याकुमारी के दक्षिण में स्थित है। ये भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा ये क्या आ गया। अब यहाँ पर देखिए ये चीज क्या आ गई, वाडके बैंक क्या आ गया। अब इसकी स्टोरी क्यों आ रही है यहाँ पर सर, इसको भी समझेंगे हम। देखिए वाडके बैंक जो है कन्याकुमारी के दक्षिण में स्थित है। भारतीय मत्स्य सर्वेक्षण द्वारा इसकी पहचान चार हजार वर्ग मील क्षेत्र के रूप में की गई है।
अब ये जो है यहाँ पर इसकी स्थिति बताई गई है कहाँ है। ये दुनिया का जो है सबसे समृद्ध मछली पकड़ने के मैदानों में से एक है और कच्चाथीवू द्वीप की तुलना में समुद्र में कहीं अधिक रणनीतिक हिस्से में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। कन्याकुमारी के पास यह जो क्षेत्र है चार दशकों से अधिक समय से तमिलनाडु और केरल के मछुआरों के लिए काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट जगह रखती है ये। अब देखिए ये कहाँ है, ये रहा वाडके बैंक आपके सामने। यहाँ पर यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ सत्तर की बात है, उन्नीस सौ सत्तर के दशक की बात है, उन्नीस सौ सत्तर के टाइम में यहाँ पर भारत सरकार और श्रीलंका के बीच में जो है समझौते हुए थे। उन्नीस सौ सत्तर की बात नहीं करूँ, उन्नीस सौ सत्तर का जो दशक चल रहा था, उस वक्त का जो टाइम चल रहा था, उस टाइम के दौरान जो है वो इस बैंक के ऊपर, ये वाडके बैंक जो है, यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर भारत और श्रीलंका के बीच में जो है एक जो अभी क्या था कच्चाथीवू आइलैंड हो गया, इन दोनों को सुलझाया गया था उस वक्त के टाइम में। उन्नीस सौ छिहत्तर में दोनों पक्षों के बीच एक समझौते में कहा गया वाडके बैंक जो है वो उसके जो विशेष आर्थिक क्षेत्र में स्थित जो है वो भारत के पास है, मतलब कि जो भी राइट्स होंगे मतलब एक तरीके से भारत को दे दिया गया। अब भारत जो है अपनी मर्जी से यहाँ पर जो करना चाहे उसके संप्रभु अधिकार होगा, सोवरेनिटी होंगे भारत सरकार की। अब श्रीलंका वाले जो वहाँ पर मछली पकड़ने नहीं आ सकते, उनकी जहाज वहाँ पर नहीं आ सकती। हालांकि उस वक्त जब भारत को दिया गया था, श्रीलंका सरकार ने कहा था भाई, एक तरीके से अनुरोध किया था भारत सरकार से कि आप देखिए आप काफ़ी सारे उदार दिल हैं, हमें आपने कच्चाथीवू दे दिया, एक थोड़ा सा और काम कर दीजिए, हमें यहाँ पर वार्ड के बैंक पे आने के लिए, मछली पकड़ने के लिए आप आने दीजिए। आने इसलिए दीजिए भैया, हमारे मछुआरे भी यहाँ पर काफ़ी सारा, हमने सुना है कि यहाँ पर ज़्यादा अच्छी मछली मिलती हैं, ज़्यादा संख्या में मछली मिलती हैं, इतना कच्चाथीवू पे नहीं मिल रही हैं जितने यहाँ पर वार्ड के बैंक पे मिल रही हैं। तो भारत सरकार ने भी भैया एक तरीके से ठीक है भैया आप इतनी विनती कर रहे हो तो सरकार श्रीलंकाई मछली पकड़ने की जाँच को अनुमति दे दी तीन साल के लिए, लेकिन यहाँ पर बोला गया छः से अधिक नहीं आ सकते, और साथ ही साथ बोला एक साल के अंदर दो हज़ार टन से आप अधिक नहीं ले जा सकते, ये बात बोल दी गई। यहाँ पर कुछ कंडीशंस लगा दी गई। एक और कंडीशन यहाँ पर बोली गई, अगर देखिए हम इस वार्ड के बैंक पर कोई भी खुदाई कर रहे हैं, भारत सरकार ये बोल बोल, बोल रही है, कोई भी हम खुदाई कर रहे हैं, कुछ भी हम रिसोर्सेज की खोज कर रहे हैं, अगर हमें वो मिल जाते हैं, जिस दिन हमें मिले तो आपके भले ही तीन साल का हमने एग्रीमेंट कर रखा हो, लेकिन वो तुरंत आपको वहां पे वहां से छोड़ के जाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप बोलने वो एग्रीमेंट दिखाने बैठ गए हमको, अरे आपने तो तीन साल के लिए हमें बोला था, अब आप बीच में ये खुदाई कहाँ से करना स्टार्ट कर दी, और आपको खुदाई तो की की आपको जब मिल गए और आप हमें हटाने की कोशिश करो, तो वो सब चीज़ें नहीं चलेंगी भाई। हमें अगर कोई रिसोर्स मिला, पेट्रोलियम से रिलेटेड कोई मिनरल रिसोर्स हमें मिला, हम आपको वहाँ पर आपको मतलब ये श्रीलंकाई जो जहाज़ है उनको वापस जाना होगा, वहाँ पर कोई भी वो गतिविधि नहीं करेंगे, आपकी सारी गतिविधियों को वहाँ पर समाप्त कर दिया जाएगा। क्लियर। अब ये देखिए दो चीज़ें होती है हमारे सामने, एक टेरिटोरी बारह नॉटिकल माइल एक होता है हमारे सामने, एक बेसलाइन, एक इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। यहाँ तक ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होता है कि भाई इस कॉन्टिनेंटल शेल्फ के अंदर हमें कुछ भी मिला, कुछ भी मिला वो किसका होगा, वो हमारे देश का होगा, हर एक देश के होता है। एक नॉटिकल माइल होता है one point one point eight kilometre के बराबर, ठीक है, one point eight five seven फाइव सेवन अप्रोक्सीमेट, अगर मैं सही हूँ तो वन पॉइंट एट पकड़ लो आप, ठीक है। वन पॉइंट एट किलोमीटर होता है एक नॉटिकल माइल। दो सौ नॉटिकल माइल तक, यहाँ मान लीजिए ये लैंड हो गया, लैंड से दो सौ नॉटिकल माइल तक हम चले तो ये जितना एरिया होगा वो भारत का होगा। यहाँ पर जो भी चीज़ मिलेगी वो भारत सरकार को मिलेगी, या फिर जिस भी देश के अंदर आता है वो दो सौ, हर एक देश के अंदर ऐसा ही ये सिस्टम जारी किया गया है। क्लियर। उन्नीस सौ चौहत्तर छिहत्तर के समझौते के बाद क्या हुआ, देखिए उन्नीस सौ सत्तर का जो टाइम था, मेन जो फोकस था उस वक्त वो इस बात पे था कि भी हम जो कम्पीट कर रहे थे क्लेम के अंदर, भैया ये बाउंड्री हमारी होगी, ये क्षेत्र हमारा होगा, ये कच्चातीवू हम श्रीलंका को दे देंगे, ये वार्ड के बैंक हम ले लेंगे, कहीं ना कहीं इन सब जो बाउंड्रीज थी उनको सुलझाने की कोशिश कर रहे थे। ये जो भी आ, एक तरीके से क्लेम क्लेम गेम चल रहा था, इसको खत्म करने की बात हो रही थी उस वक्त। कभी ठीक है, जिसको जो चाहिए वो लो और ये बातें खत्म करो, हम आगे बढ़ते हैं, ये बात थी वहां पर। उन्नीस सौ सत्तर का टाइम जो है वो ये इस चीज में निकल गया। उन्नीस सौ नब्बे में देखिए, एक अब यहाँ पर चीज समझनी होगी, उन्नीस सौ नब्बे की बात आती है। उन्नीस सौ नब्बे के दशक में वार्ड के बैंक के पूर्व में यानी कि इस साइड में एक पाक स्टेट है, जल जल डमरू मध्य, वहां पर भारतीय मछुआरों के जो ये एक तरीके से कुशल बॉटम ट्रोल मछली, देखिए ये एक ट्रोलर होते हैं, ट्रोलर यानी कि मछली पकड़ने वाले जो जहाज होते हैं, ये उन्नीस सौ नब्बे के दशक में काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर फैलने लग गए थे, काफ़ी ज़्यादा जाने लग गई थी ये जहाज़ें। अब यहाँ पर क्या हुआ उस वक्त उन्नीस सौ नब्बे के टाइम में, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के टाइम में जो श्रीलंका थी वहाँ पर सिविल वॉर चल रहा था। लिट्टे जो आपने पता होगा, जो श्रीलंका के अंदर जो तमिल जो लोग थे वो एक तरीके से भारत वहाँ की श्रीलंका गवर्नमेंट के खिलाफ खड़े हो गए थे, क्योंकि उनके खिलाफ भेदभाव हो रहा था। श्रीलंका जो तमिल जो लोग थे उनको एक तरीके से गवर्नमेंट के अंदर उतना हिस्सा नहीं दिया जाता, उतना रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया जाता। तो एक तरीके से जब भेदभाव हो रहा था तो लिट्टे बनी लिट्टे बनी तो वहां पर क्या हुआ, वो सिविल वॉर में उलझ गए श्रीलंका वाले। अब श्रीलंका वाले जब उस स्थिति के अंदर उलझ गए तो वहां पर आप देखेंगे जो भारतीय जो मछुआरे थे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा संख्या के अंदर जाने लगे थे मछली पकड़ने के लिए। और अब वहाँ की जो श्रीलंका जो जल क्षेत्र में प्रवेश करती थी, अब श्रीलंका कुछ कर नहीं पाती थी क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी वहाँ का सिविल वॉर चल रहा था, इसलिए कुछ कर नहीं पा रहे थे। तो बहुत ज़्यादा संख्या के अंदर वहाँ पर मछली पकड़ने के लिए भारतीय मछुआरे वहाँ पर जाने लगे थे। कच्चातीवू हो गया या श्रीलंका के जल क्षेत्र हो गए, वहाँ पर हम जाते थे, मतलब भारत की जो मछुआरे थे वहाँ पर जाने लगे थे। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब जयललिता जो मुख्यमंत्री के रूप में अपना पहला कार्यकाल जब उनके सामने था, तो उन्होंने तमिलनाडु की विधानसभा में एक कच्चातीवू को वापस लाने के लिए और भारतीय तमिल मछुआरों के जो पारंपरिक मछली पकड़ने का जो अधिकार है उसको बहाली करने की मांग की थी। लेकिन उस वक्त श्रीलंका जो था वो गृह युद्ध में था, इसलिए इस मांग पर उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया। दो हज़ार नौ में जब युद्ध समाप्त हो गया, अब दो हज़ार नौ में जब युद्ध समाप्त हुआ तो स्थिति काफ़ी चेंज हो गई थी। अब अपने देश को उन्होंने बचाना था, यानी श्रीलंका को बचाना था, साथ ही साथ उनकी सेफ्टी ज़्यादा बढ़ानी थी। भाई अब यहाँ पर कहीं लिट्टे अभी समाप्त हुआ है, कहीं कल को फिर से खड़ा हो जाए, तो उन्होंने अपनी सेफ्टी बढ़ाते हुए क्या कहा, भारतीय मछुआरों को आने से मना कर दिया वहाँ पर कच्चाथीवू पे। अब क्यों हुआ? क्योंकि एक तो वहाँ पर समुद्री में संसाधनों की कमी होने लगी थी, भाई आप मछली पकड़ के तो आप ही लेके जा रहे हो, हमारे पास क्या रखोगे, हमारे मछुआरों के पास क्या आएगा। दूसरा रीजन, भाई हमारे हमारे देश की सुरक्षा हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप तो भारतीय तमिल हो, कहीं हमारे हमारे देश में फिर से आपने लिट्टे बना के फिर से आपने आक्रमण कर दिया तो हमारा क्या होगा, छोटा सा तो देश है, कहीं वो खत्म ना हो जाए। तो इन सब चीज़ों को करने के रोकने के लिए भाई साहब क्या हुआ, श्रीलंका ने जो नौसेना थी उन्होंने स्टार्ट कर दिया भारतीय मछुआरों को पकड़ना, उनकी जो नौकाएं उनको नष्ट करना शुरू कर दिया, भारतीय सीमाएं के जो उनकी समुद्री सीमा के अंदर आता है उन सब चीज़ों के ऊपर कार्रवाई उन्होंने करनी स्टार्ट कर दी। इसके बाद क्या हुआ, तमिलनाडु में डी एम के और ए आई ए डी एम के ने राजनीतिक दलों ने क्या कहा, कच्चाथीवू को वापस लाया जाए। एक बार फिर से ये मांग जो है वो काफ़ी ज़्यादा गर्मा गई। दो हज़ार नौ की बात होगी। अब भारतीय तमिल पार्टियों ने जो जो की जो मांग है उसके ऊपर श्रीलंका की क्या प्रतिक्रिया रही। देखिए दोनों देशों ने कच्चाथीवू पर एक अंतर्राष्ट्रीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आप इस चीज़ को समझिए, इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ है, कोई ऐसा नहीं है कि आप सोचें कि बातों बातों में दे दिया, नहीं भैया प्रॉपर समझौता हुआ है। उस वक्त संवैधानिक संशोधन इसलिए नहीं हो पाया था क्योंकि इमरजेंसी चल रही थी। इमरजेंसी के दौरान जो है वो कच्चाथीवू आइलैंड जो है वो दे दिया गया था श्रीलंका को। तो एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ है। अब इंटरनेशनल एग्रीमेंट को बहुत ज़्यादा एक मान्यता होती है। आप आपने एग्रीमेंट कर दिया, मान लो आज प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एग्रीमेंट किया किसी देश के साथ, कल को दूसरी गवर्नमेंट बनी, वो बोली हम तो नहीं मानते आपका एग्रीमेंट, हम नहीं मानेंगे, हम अपने हिसाब से चलेंगे। भाई कल को फिर और गवर्नमेंट आई, फिर वो बोलती हम मानते। भाई ऐसे चीज़ें थोड़ा चलती हैं। एक आपको अपनी उस चीज़ के ऊपर रहना पड़ता है, आपको अपने देश की एक साख बनानी है कि भाई हाँ ये देश अपनी चीज़ों को मानता है, ये प्रॉपर अगर एग्रीमेंट किया गया उसके ऊपर चलता है, तभी चीज़ें आगे बढ़ती हैं। ये डामाडोल वाली थोड़ा ना होती है। अब आपने देखा होगा आपके दोस्त ने बोला अरे मैं अपनी जबान देता हूँ, कल को वो मुकर गया, आप उसके ऊपर विश्वास थोड़ा ना करोगे कभी। क्लियर हुआ? ये वही बात आ जाती है यहाँ पर। तो श्रीलंका एक तरीके से श्रीलंका और भारत के बीच में एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ था, उसके ऊपर साइन किए गए थे, श्रीलंका को द्वीप जो है वो दिया गया था। क्लियर? तब श्रीलंका ने कहा कि देखिए भाई साहब, आप ये जो मुद्दा जोड़ रहे हो ना, the Indian express से बात करते हुए श्रीलंका के कैबिनेट मिनिस्टर ने ये बात बोली है कि आप दो मुद्दे को जोड़ रहे हो, ये कहीं ना कहीं गलत है, अनुचित और गलत है, क्योंकि भारतीय मछुआरों के संबंध में ये मुद्दा उन ट्रोलरों यानी जो उन जहाज़ों के बारे में जिनका उपयोग वो भारत के भारतीय जल के क्षेत्र के बाहर मछली पकड़ने के लिए करते हैं, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय नियमों का उल्लंघन करते हैं, समुद्री कानून का उल्लंघन करते हैं, ये हम उनके ऊपर कार्रवाई करते हैं। क्लियर? क्योंकि वो जो आप कच्चाथीवू की बात कर रहे हो वो हमारे अंडर आ गए, अब हमारे अंडर आ गए, हम हमारी सुरक्षा बढ़ा रहे हैं, हमारी सुरक्षा बढ़ा रहे हैं, तो हम जो वहाँ पर भी जहाँ जाएंगे हम उनको एंट्री नहीं करने देंगे। श्रीलंकाई मंत्री ने कहा जब पूरे समुद्र क्षेत्र में समुद्री संसाधनों का इतना बड़ा दोहन और कमी होती है तो भारतीय तमिल मछुआरे के स्वामित्व वाले इन ट्रोलरों के शिकार मुस्लिम या सहीली, यानी सहीली जो है वहाँ के तमिलनाडु के मछुआरों को बोला जाता है, नहीं बल्कि पूरे श्रीलंका के तमिल मछुआरे होते हैं। तो यहाँ पर कहा गया है कि भाई देखिए हम तो हमारी कार्रवाई करेंगे, आपकी जो मांगे हैं उनके ऊपर इतना ध्यान श्रीलंका ने नहीं दिया है। सिंपल सी बात आ गई।
और मामला सुप्रीम कोर्ट में भी गया था ये एक बार दो हज़ार आठ में, दो जय जयललिता जो थी, वहाँ की सी एम थी, सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की जिसमें दावा किया गया कच्चातीवू भारत का है और इसको बिना संवैधानिक संशोधन के किसी दूसरे देश को सौंप दिया गया, जो नहीं होना चाहिए था, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन उस वक्त उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर के टाइम में इमरजेंसी चल रही थी। इमरजेंसी के टाइम में क्या किया भाई साहब, ये दे दिया गया था। भारतीय मछुआरों को पारंपरिक मछली पकड़ने का अधिकार और उनका आजीविका विकल्पों को प्रभावित करता है, ये उन्नीस सौ चौहत्तर का हुआ समझौता, ये बात बोली गई थी उस याचिका के अंदर। दो हज़ार ग्यारह में मुख्यमंत्री बनने के बाद जयललिता जी ने श्रीलंका जल क्षेत्र में भारतीय मछुआरों की गिरफ्तारी की घटनाओं को उठाते हुए राज्य विधानसभा में एक प्रस्ताव पेश किया। उन्होंने अपनी याचिकाओं में तेजी लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख भी किया था। दो हज़ार आठ में गई, दो हज़ार ग्यारह में सुप्रीम कोर्ट में गई। दो हज़ार चौदह में तत्कालीन अटॉर्नी जनरल ने मुकुल रोहतगी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि देखिए मामला तो बंद हो गया भाई, आप ये बार बार सुप्रीम कोर्ट में आ रहा है, कच्चातीवू को वापस लेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट में जो अटॉर्नी मतलब कि जो अटॉर्नी जनरल थे उस वक्त के मुकुल रोहतगी, उन्होंने बताया सुप्रीम कोर्ट को देखिए मामला तब हो गया बंद, अगर आपको अब लेना है द्वीप तो आपको करना पड़ेगा युद्ध। भाई युद्ध की आवश्यकता होगी क्योंकि आप दूसरे देश की अब यहाँ पर क्या कर रहे हो, जमीन ले रहे हो, तो जमीन ले रहे हो तो क्या होगा, यहाँ पर आपको युद्ध करना पड़ेगा। कहीं कहीं पर काफ़ी सारे विद्वानों ने ये बात बोली कि आप एक काम करिए ना, इस आइलैंड को आप लीज पे ले लीजिए, यानी भारत जो है इस आइलैंड को लीज पे ले लेगा श्रीलंका से, कुछ रुपए दे देगा, रुपए देके लीज पे ले लेगा, तो कहीं ना कहीं एक तरीके से वो चीज़ें सही हो जाएंगी, ये भी सुझाव दिया गया। लेकिन आपको चाहिए वो आइलैंड है बिना लीज के, तो आपको क्या करना पड़ेगा भाई साहब, युद्ध ही तो करना पड़ेगा, क्योंकि वो सीधे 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 तो देने से रहे, हमने दे दिया था लेकिन वो थोड़ा ना दे देंगे हमको। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में समझौते के तहत कच्चातीवू श्रीलंका को चला गया, इसे सौंप दिया गया। अब ये एक तरीके से जो कच्चातीवू सीमा एक बाउंड्री के रूप में कार्य कर रहा है और इसे आज आप वापस लेने की बात कर रहे हो, और आप इसे वापस लेना चाहते हो तो इसके लिए तो भैया आपको युद्ध पर ही जाना होगा। अभी फिलहाल क्या है, ये जो याचिका सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ी है, क्लियर हुआ। तो ऐसा नहीं है कि केवल जयललिता जी जो है वो वहां पर गई थी सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने ही इस आइलैंड को वापस लाने की मांग की। काफ़ी सारे आपके सामने न्यूज़ कटिंग है, आप देख लीजिए कि काफ़ी सारे जो मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने तमिलनाडु के, उन्होंने इस कच्चातीवू को वापस लाने के लिए सरकार को, सेंट्रल गवर्नमेंट को बात लिखी भी है। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया इस कच्चातीवू को वापस लाने के लिए, उसको भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब श्रीलंका ने भी भाई देखिए काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर शूटिंग का ऑर्डर दिया था, जो भी जो भी अगर भारतीय मछुआरे दिखे उनको भैया गोली मार दो। उनके वहाँ पर जो श्रीलंका ने क्या किया, भारतीय मछुआरों को पकड़ पकड़ के जेल में बंद कर दिया, हालांकि उनको वापस भी लाया गया, क्लियर। अब ये जब मुद्दा फिर से गर्मा गया तो इसके बाद क्या होगा, प्रधानमंत्री मोदी जी हो गए, विदेश मंत्री एस जयशंकर हो गए, या फिर वित्त मंत्री nirmala sitaraman जी हो गई, या राज्य भाजपा प्रमुख अन्नामलाई से, काफ़ी सारे भाजपा जो नेतृत्व ने कथित तौर पर श्रीलंका को द्वीप सौंपने के लिए कांग्रेस और डी एम के पर हमले शुरू कर दिए। ये आप देखेंगे ना, ये एक तरीके से कह सकते हैं कि आ, पॉलिटिकल स्टंट भी हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि पॉलिटिकल स्टंट इसलिए बोलेंगे, देखिए पी एम ने तो बोला है कि भारत की एकता, अखंडता और हितों को कमजोर करना पिचहत्तर वर्ष से कांग्रेस के काम करने का तरीका रहा है और डी एम के ने तमिलनाडु के हितों की रक्षा के लिए कुछ नहीं किया है। अब ये पॉलिटिकल स्टंट क्यों बोलेंगे? पॉलिटिकल स्टंट इसलिए बोलेंगे क्योंकि अभी तक सरकार ने कोई भी काम नहीं किया है कि भैया वो यहाँ पर कच्चातीवू को वापस ला पाए। भाई मान लीजिए आज आपको पता चला, मैं ये दे दिया उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी फोर में दे दिया, नाइनटीन सेवेंटी फोर के बाद कुछ तो किया होगा, कुछ भी नहीं किया ना वहां की सरकार से किसी ने बात की हमें वो वापस दे दीजिए। अब ये मुद्दा क्यों वापस उठा? ये मुद्दा इसलिए वापस उठा क्योंकि इलेक्शन आ चुके हैं, इस चीज को ध्यान में रखना है। हालांकि चुनाव अभियान में बयानबाजी के अलावा भारत सरकार ने भारत सरकार ने भारत के लिए द्वीप को पुनः प्राप्त करने की जो संभावना की जांच करने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया। ये पूछे जाने पर भाई पूछा गया था कि इस संबंध में क्या कदम उठाया, जो जयशंकर जी थे उन्होंने कहा कि देखिए मामला जो है वो अभी कहाँ है, सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ा है। श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने मंत्रिमंडल में जो तमिल मूल के जो मंत्री जो है जीवन थोंडामन, उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस को बताया कच्चातीवू मुद्दे पर भारत की ओर से कोई आधिकारिक सूचना नहीं हुआ है, आधिकारिक संचार नहीं हुआ है, कोई भी कम्युनिकेशन नहीं हुआ है इसके बीच में। तो ये आप इससे क्या समझ सकते हो? इससे तो यही समझ सकते हो ना, ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकल स्टंट है। पॉलिटिकल स्टंट किस लिए? भाई पॉलिटिकल स्टंट इसलिए क्योंकि इलेक्शन आए हुए हैं, तो इसको समझना जरूरी था। फिलहाल ये इलेक्शन होगी अपनी जगह पर, हमें क्या जानना था? हमें तो ये जानना था कच्चातीवू है क्या, कहाँ पर ये स्थित है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। इंपॉर्टेंस बस यही है कि जो मछुआरे हैं, देखिए आप सोचेंगे ये पॉलिटिकल स्टंट कैसे हुआ, ये पॉलिटिक्स कैसे हो सकती है यहाँ पर। देखिए वहाँ पर तमिलनाडु में आप देखिए ना, काफ़ी ज़्यादा एक वर्ग जो है वो मछुआरों का है वहाँ पर, तो मछुआरे जो है वो वोटिंग में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। अब उनकी जीविका है वहाँ पर मछली पकड़ना। अब जीविका के साथ अगर आप किसी भी चीज़ को जोड़ देंगे तो ऑब्वियसली वोटिंग उससे प्रभावित होगी ही होगी। अब कच्चातीवू दे देना एक तरीके से देखिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इशू बन जाता है वहाँ पर। फिलहाल आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से ये विषय जो है वो चर्चा का विषय बना हुआ है। आने वाले टाइम में देखते हैं सरकार इसके ऊपर क्या करती है। तो ये था आज का एक टॉपिक, कच्चातीवू स्टोरी क्या थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको शुरू से लेकर आखिर तक समझ में आ गया होगा। वार्ड के बैंक भी इसके अंदर आ गया, क्या हुआ कैसे हुआ ये सब चीज़ें मैंने अच्छे से बता दी हैं। समझ में आ गया तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अगर आपको ये पसंद आई है तो। पी डी एफ के लिए मैं बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पी डी एफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।